नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अंग्रेजी पढ़ना कैसे सीखें, इसके लिए मैं आज की इस क्लास में एक इंग्लिश का स्टोरी पढ़ाने वाला हूं, जिसमें मैं एक एक वर्ड को लिख लिख कर आपको मैं पढ़ना, लिखना और बोलना सिखाने वाला हूं। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपको बहुत अच्छे से इंग्लिश पढ़ने आ जाए, बोलने आ जाए, लिखने आ जाए, तो यह क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए हुए इस क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी मेरा क्लास अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, लिखा है टी एच ई, इसको हम लोग पढ़ेंगे द सी ए टी, और ये स्टॉपी एस है। क्या है इसको? स्टॉपी एस बोला जाता है। तो इसको पढ़ेंगे हम लोग कैट्स। क्या पढ़ेंगे इसको? हम लोग पढ़ेंगे cats. J U D G E, तो जज, M E N T, judgement. अब यहाँ पे जो डी है ये साइलेंट है दोस्तों, डी क्या है? साइलेंट है। देखिए इसको कैसे हम लोग पढ़ेंगे, जजमेंट, ऐसे, ठीक है, जजमेंट। दोस्तों पेन का कलर दूसरा ले लेते हैं ताकि अच्छे से आपको समझ में आए। तो इसको हम लोग पढ़ेंगे जजमेंट। जजमेंट मीन्स क्या होता है? जजमेंट मीन्स होता है फैसला, न्याय, ठीक है ना, दोनों बोल सकते हैं, फैसला बोल सकते हैं या न्याय बोल सकते हैं, दोनों होता है, ठीक है। दोस्तों मैं एक एक वर्ड का वर्ड मीनिंग भी बताऊंगा और कैसे इसको ट्रांसलेट किया जाएगा, मतलब कि जो भी चीज़ आपको इंग्लिश सीखने के लिए चाहिए वो सब कुछ मैं इस क्लास में बताने वाला हूँ। ग्रामर से रिलेटेड छोटे-छोटे चीज़ को भी समझाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। जैसे देखेंगे the cat's judgement, तो स्टॉपी एस का मतलब क्या होता है? का। क्या होता है? का। तो बिल्ली का फैसला, इसका हिंदी क्या निकलेगा? इसका हिंदी निकलेगा दोस्तों, देखिए बिल्ली, कैट मीन्स क्या होता है? बिल्ली, तो कैट्स यानी बिल्ली का, और जजमेंट मीन्स हो जाएगा फैसला। तो हेडिंग क्या है? बिल्ली का फैसला। देखिए दोस्तों, मैं जितने बड़े-बड़े शब्द हैं उन सबको बहुत बारीकी से समझाने वाला हूं, इसलिए क्लास को लास्ट तक देखिएगा यदि आप चाहते हैं कि आपको अच्छे से अंग्रेजी आ जाए तो। देखिए ऐसे बहुत सारे क्लास आप किए होंगे, लेकिन स्टोरी के माध्यम से सीखना बहुत ज़रूरी होता है, और वो भी विशेष रूप से जब तोड़ तोड़ कर एक एक वर्ड को आपको प्रोनाउंस करना सिखाया जाए, एक एक वर्ड को लिख लिख कर और वर्ड मीनिंग के साथ पूरे, मतलब कि हर तरीके से मैं इस क्लास में आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है। चलिए इसको देखिए क्या पढ़ेंगे, ओ एन सी ई वंस। क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग? इसको पढ़ेंगे once. U P O N upon, once upon, upon a T I M E time, In a S M A double L, तो स्मॉल क्या पढ़ेंगे? देखिए जो जो कठिन कठिन वर्ड है उन सबको मैं पढ़ना सिखाऊंगा लिख लिख कर। बाकी ये इन अ टाइम ये सब चीज़ तो आपको आता है, आसान है। तो जो जो कठिन शब्द है उसको मैं लिखूंगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हो, क्योंकि आपको सीखना है तो ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे हम, लेकिन ये छोटे छोटे वर्ड जो आपको आता है इस पे ज़्यादा समय नहीं देना है। तो once upon a time in a small village, V I double L A G E, इसको हम लोग पढ़ेंगे विलेज। क्या पढ़ेंगे? विलेज। विलेज मीन्स होता है गांव। क्या होता है? गांव। वर्ड मीनिंग भी जानेंगे हम लोग। विलेज मीन्स हो जाएगा गांव। स्मॉल मीन्स होता है छोटा, आपको भी पता है। तो ये स्मॉल विलेज मीन्स क्या हो जाएगा? छोटा गांव, ठीक है। तो once upon a time, once upon a time ऐसे दिया रहे तो वंस मीन्स होता है एक बार। तो वंस अपॉन अ टाइम यानी एक बार की बात है, एक साथ इसका वर्ड मीनिंग निकलता है कि एक बार, एक बार की बात है। किसी भी स्टोरी में या कहीं भी आपको मिल जाए ऐसे वंस अपॉन अ टाइम, तो आप उसका हिंदी क्या निकालेंगे कि एक बार की बात है। इन अ स्मॉल विलेज, एक छोटे से गांव में, एक बार की बात है कि एक छोटे से गांव में। देखिए इतना का वर्ड ट्रांसलेशन क्या हुआ कि एक बार की बात है एक छोटे से गांव में। क्या गांव में? देखिए उसके आगे T H E R E there, L I V E D lived a W I S E wise. क्या इसको हम लोग पढ़ेंगे? इसको हम लोग पढ़ेंगे wise. And K I N D kind old cat, N A M E D named judgement. इसको क्या पढ़ेंगे हम लोग? जजमेंट मैं ऊपर ही बताया हूँ। अब देखिए वर्ड मीनिंग हम लोग जानते हैं कि किसका वर्ड मीनिंग क्या होगा। तो जजमेंट मीन्स आपको मैं ऊपर ही बत समझा दिया हूँ कि होगा फैसला। देखिए एक ही वर्ड बहुत सारा बार रिपीट होगा तो इस तरीके से अच्छे से आपको प्रैक्टिस हो जाएगा, रटना नहीं पड़ेगा, केवल वीडियो को देख लेने से लगभग सब कुछ आपको इसी क्लास में याद हो जाने वाला है, ठीक है। तो वाइज मीन्स होगा बुद्धिमान, W I S E wise, wise means क्या हो जाएगा? वाइज मीन्स हो जाएगा बुद्धिमान, ठीक है, बुद्धिमान। काइंड मीन्स हो जाएगा दयालु, काइंड मीन्स क्या हो जाएगा? दयालु, दयालु। ओल्ड मीन्स हो जाएगा बूढ़ा या बूढ़ी या बूढ़े बोल सकते हैं, ठीक ना, दोनों बोल सकते हैं। तो देखिए there lived a wise and kind old cat named Judgement, माने उसका नाम क्या था? जजमेंट था। यानी जजमेंट नाम के एक बूढ़ी, मतलब देखिए जजमेंट नाम के एक वाइज यानी बुद्धिमान एंड काइंड और दयालु बूढ़ी बिल्ली रहती थी। फिर से इसको समझिए, करे कि there lived a wise and kind old cat, यानी बुद्धिमान और दयालु बूढ़ी बिल्ली। Kind, wise and kind old cat का मतलब क्या होगा? बुद्धिमान, वाइज मीन्स बुद्धिमान, काइंड मीन्स दयालु, ओल्ड कैट यानी बूढ़ी बिल्ली। तो जजमेंट नाम के एक के दयालु और बुद्धिमान बूढ़ी बिल्ली रहती थी, इसका हिंदी में ट्रांसलेशन होगा। चलिए आगे देखते हैं। He was R E S P E C T E D respected. देखिए मैं एक बार में ऐसे पढ़कर जल्दी से इसको ट्रांसलेशन कर सकता हूँ, लेकिन मैं प्रयास कर रहा हूँ कि आपको जो है एक एक वर्ड अच्छे से प्रोनाउंस करने आ जाए। जैसे देखिए रेस्पेक्ट से बना है रेस्पेक्टेड, तो रेस्पेक्ट मीन्स क्या होता है? आदर करना। यहाँ पे रेस्पेक्टेड यानी सम्मान करना, आदर करना, दोनों हो जाएगा। ये पास्ट फॉर्म में यूज किया है। तो ही वाज रेस्पेक्टेड यानी उसका सम्मान होता था, आदर होता था। किसका? उस बिल्ली का। पूरे सेंटेंस को देखते हैं। He was respected by all the other animals, A N I M A L S यानी animals, for his F A I R N E double S fairness. Fairness means होता है निष्पक्षता, यानी किसी चीज़ का आप फैसला करते हैं तो निष्पक्ष रूप से, यानी किसी के पक्षपात नहीं करते हैं, तो फेयरनेस होता है, ठीक है, fairness. And W I S D O M wisdom, wisdom is बुद्धिमत्ता, माने बुद्धिमानी से कोई भी काम करना, बुद्धिमत्ता। विजडम इस क्या हो जाएगा? बुद्धिमत्ता। फेयरनेस मीन्स हो जाएगा निष्पक्षता। खूब ध्यान से देखिए दोस्तों, निष्पक्षता यानी कोई भी फैसला निष्पक्ष रूप से लिया जाता है उसको निष्पक्षता बोला जाता है। एनिमल मीन्स आपको पता है कि होता है जानवर, एनिमल मीन्स क्या होता है? जानवर, ठीक है। ऑल द अदर एनिमल, देखिए पूरे सेंटेंस को समझेंगे। He was respected by all the other animals, वह अन्य सभी जानवरों के द्वारा सम्मान किए जाते थे, मानो सभी जानवर जो थे उसको सम्मान करते थे, उसका आदर करते थे। किस लिए आदर करते थे? For his fairness and wisdom, उसकी निष्पक्षता और बुद्धिमानी के लिए। यानी जो बिल्ली, बिल्ली थी बहुत निष्पक्ष और बुद्धिमान थी। यह कहानी एक थीम के रूप में बिल्ली को लिया गया है, या मतलब कि यहाँ पे उसी के आधार पर है इस कहानी का क्या निष्कर्ष निकलने वाला है, तो ये आगे आपको मिलने वाला है, मोरल इसका क्या होगा, ठीक ना।
आपको मेन फोकस करना है वर्ड को कैसे प्रोनाउंस किया जा रहा है। जैसे फेयरनेस, फेयरनेस, विजडम, रेस्पेक्टेड, बहुत बड़े बड़े कठिन कठिन शब्द इसमें आपको मिलने वाले हैं। इस तरीका से आप छोटे छोटे चीज़ों को सीखकर आसानी से अपना english को मजबूत कर सकते हैं। ऐसे word meaning रटते रह जाएंगे, कुछ नहीं होने वाला है। ऐसे बहुत सारे दोस्तों का मैं देखता हूँ word meaning रटने वाला क्लास एक हज़ार पाँच सौ, दो सौ, चार सौ, ऐसे बहुत सारे क्लासेज कराए हुए हैं, करा रहे हैं। तो ऐसे आप रटते रह जाएंगे, word meaning आपको कभी याद नहीं होने वाला है। आपको दोस्तों स्टोरी के माध्यम से अच्छे से सीखना होगा। और मैं भी, अ, डेली यूजेज word meaning वगैरह सब कुछ कराऊंगा, लेकिन वो बिल्कुल अलग तरीके से, ताकि ये के बारे में देख लेने से आपको याद हो जाए, रटना नहीं पड़े। बहुत सारे ऐसे रूल होते हैं जिसके माध्यम से आप कितना भी कठिन वर्ड को देख कर याद कर सकते हैं, वो सब कुछ मैं सिखाऊंगा आगे। बहुत जल्दी ग्रामर की पूरी क्लास स्टार्ट होने वाली है, इसलिए चैनल पर बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करके रखिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तुरंत आपके पास पहुंचे, ठीक ना। तो कह रहा है कि he was respected by all the other animals for his fairness and wisdom, यानी उसकी निष्पक्षता और बुद्धिमत्ता के लिए अन्य सभी जानवर उसका सम्मान करते थे, उसका आदर करते थे। इसका हिंदी निकलेगा। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद W H E N E V E R, whenever, whenever means होता है जब भी। क्या होता है? जब भी, जब भी। Whenever there was a dispute, क्या पढ़ेंगे इसको? डिस्प्यूट और a problem among the animals, they would come to judgement for help. Whenever यानी जब भी, there was a dispute, देखिए डिस्प्यूट मीन्स होता है विवाद। क्या होगा? डिस्प्यूट मीन्स होता है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे विवाद, विवाद, ठीक है ना, डिस्प्यूट, मतभेद, विवाद दोनों बोल सकते हैं। प्रॉब्लम मीन्स होता है समस्या, प्रॉब्लम मीन्स क्या हो जाएगा? समस्या। अमोंग मीन्स होता है बीच, बीच में, माने दो के बीच में या तीन के बीच में, ठीक है ना, दो के बीच में। The judgement for, sorry, the animals, animal means जानवर, आपको पता है जानवर। They would come to judgement for help, help means होता है मदद करना, मदद, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम लोग ट्रांसलेट करते हैं। word meaning आप जान गए। करें कि when ever, जब भी, there was a dispute और, और मीन्स होता है या, और मीन्स क्या होता है या, और अ प्रॉब्लम, जब भी कोई विवाद या समस्या होता था, अमोंग द एनिमल्स, जानवरों के बीच में, जब भी जानवरों के बीच कोई विवाद या समस्या होती, होती, they would come to judgement for help, तो वे मदद के लिए, न्याय के लिए, न्याय के पास आते थे। किसके पास? जजमेंट के। कह रहा है कि कम टू जजमेंट, उस जजमेंट के पास, न्याय के पास आते थे मदद के लिए। तो जजमेंट कौन थी? बिल्ली थी, ठीक है, उसके पास आते थे मदद के लिए, ठीक है, जब भी कोई समस्या होती थी। ऐसे हम लोग के लाइफ में भी कोई समस्या होता है तो हम लोग कोर्ट कचहरी या किसी जो न्याय करने वाला व्यक्ति होता है उसके पास हम लोग जाते हैं, अपनी समस्या को बताते हैं कि ये ना वो समस्या है और उसकी समाधान होती है। चलिए यहाँ से आप पढ़ते हैं क्या होता है, ठीक है। वन डे, एक दिन, टू कैट्स, बहुत आसान है दोस्तों, खूब आराम से देखिए। One day two cats Tom and Jerry found a piece of delicious, क्या पढ़ेंगे? Delicious cheese lying on the ground, ठीक है। अब वर्ड मीनिंग हम लोग जानेंगे। देखिए डिलीशियस, डिलीशियस मीन्स होता है स्वादिष्ट। क्या होता है? स्वादिष्ट। मैं लिख भी देता हूँ स्वादिष्ट, ठीक है। डिलीशियस मीन्स स्वादिष्ट। चीज मीन्स होता है पनीर। क्या होता है? पनीर, चीज पनीर, ठीक है। टॉम एंड जेरी नाम है, टॉम और जेरी दो बिल्लियों का नाम है। Piece, found a piece of delicious cheese. देखिए पीस मीन्स होता है टुकड़ा, पीस मीन्स होता है टुकड़ा। लाइंग मीन्स पड़ा हुआ, माने किसी चीज पे पड़ा हुआ है ऐसे। ऑन द ग्राउंड यानी जमीन पर, ग्राउंड मीन्स क्या हो जाएगा? जमीन पे। अब आपके सामने इसका अर्थ दिख रहा होगा कि क्या इसका ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन होगा, ठीक है। Tom and Jerry found a piece of delicious cheese lying on the ground. Tom और जेरी को जमीन पे पड़े हुए एक स्वादिष्ट पनीर के टुकड़ा मिला, ठीक है। वन डे एक दिन, टू कैट्स दो बिल्लियां, कौन कौन? टू कैट्स दो बिल्लियां कौन? टॉम एंड जेरी, टॉम और जेरी को स्वादिष्ट पनीर का एक टुकड़ा जमीन पर पड़ा हुआ मिला। समझ गए? ये होगा इसका हिंदी। चलिए आगे देखते हैं। They both wanted to have it and neither was willing to share. कह रहा है कि दे बोथ, बोथ मीन्स होता है दोनों, दे मीन्स वे, वे दोनों, दे बोथ माने हो जाएगा वे दोनों। वांटेड चाहते थे, वांट मीन्स होता है चाहना, तो वांटेड चाहते थे, क्या चाहते थे? टू हैव इट, इसको, किसको? पनीर का जो टुकड़ा था वो दोनों को चाहिए था, मतलब दोनों को मिला एक साथ तो दोनों को, दोनों चाहते थे। And neither was willing to share, और कोई मतलब कि शेयर करना नहीं चाहता था। शेयर मीन्स होता है साझा करना, बांटना।
दोनों में से कोई नहीं चाहता था कि इसको बांटा जाए। वो कहता था कि नहीं सब हम लेंगे, और वो बोलता था जैसे छोटे बच्चों में देखते हैं ना, कोई चीज़ ले जाकर देंगे तो वो मैंने पूरे लेने के लिए रोता है कि मुझे सभी चाहिए। टुकड़े कर दोगे तो नहीं लोगा, एक बिस्किट का भी टुकड़ा उसको दोगे तो वो फेंक देगा, उसको रोने लगेगा, उसको पूरे चाहिए। तो वो ऐसे ही दोनों बिल्लियों के बीच में झगड़ा हो जाता है और दोनों बोलते हैं कि नहीं ये मुझे चाहिए तो ये मुझे चाहिए। फिर से इसका वर्ड मीनिंग आप देख लीजिएगा, मैं बताया हूँ। चलिए आगे देखते हैं। They started arguing and their voices grew louder and angrier. देखिए A N G R Y से एंग्री होता है, यहाँ पे आर आई ई आर लगा है तो इसको एंग्रियर पढ़ेंगे। स्टार्ट मीन्स होता है शुरू करना और स्टार्टेड यानी शुरू किए। आर्गू मीन्स होता है यहाँ पे बहस करना, सॉरी बहस करना, आर्गू माने बहस करना। और एंग्रियर मीन्स होता है क्रोधपूर्ण, क्या होता है क्रोध, क्रोधपूर्ण, ठीक है। तो दे स्टार्टेड आर्गुइंग, वे बहस करना शुरू करते हैं, बहस करना शुरू कर दिए। दे माने वे होगा, स्टार्टेड शुरू किए, क्या आर्गुइंग बहस करना। एंड their voice और उनकी आवाज, वॉइस मीन्स क्या हो जाएगा आवाज, आवाज ग्रीव माने बढ़ने लगा, कैसे लाउडर जोर जोर से, उनकी जोर जोर से आवाज़ें निकालने लगे। और देखिए वे बहस करने लगे और उनकी आवाज़ तेज और क्रोधपूर्ण हो गई, ऐसे भी इसको बोल सकते हैं, माने स्टोरी के माध्यम से। मैं आपको प्रयास कर रहा हूँ सिखाने के लिए एक एक वर्ड को जोड़ जोड़ कर कैसे आप इसको ट्रांसलेट करके अर्थ निकालेंगे, ठीक ना। ऐसे एक बार में अलग अर्थ निकलता है थोड़ा सा। तो देखिए एक ही चीज़ को जैसे आप उलट फिर के भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दे स्टार्टेड आर्गुइंग, वे बहस करने लगे, and their voice grew louder and angrier, और उनकी आवाज़ तेज और क्रोधपूर्ण हो गई, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Unable to resolve the matter on their own, unable means होता है मतलब कि असक, असमर्थ, क्या असमर्थ माने किसी चीज़ में समर्थ नहीं, एबल नहीं, तो असमर्थ। टू रिसॉल्व माने हल करने, माने मामला को सुलझाने में, ठीक ना, हल करना बोल सकते हैं। रिसॉल्व मीन्स क्या होता है हल करना। Unable to resolve the matter, matter means कोई भी बात, मैटर मीन्स क्या होगा बात। ऑन their own माने अपने आप, ऑन their own means क्या होगा अपने से या अपने आप, यानी वे लोग अपने आप बात को हल करने में असमर्थ थे। मामले को, मैटर मीन्स मामला भी बोल सकते हैं, बात भी बोल सकते हैं, तो मामले को अपने आप हल करने में असमर्थ थे। Tom and Jerry decided to seek judgement's help.
डिसाइड मीन्स होता है निर्णय लेना, डिसाइडेड निर्णय लिए। टू सीक जजमेंट्स मतलब कि न्याय की तलाश में, न्याय का। तो Tom and Jerry decided to seek judgement help, Tom और जेरी जजमेंट की मदद लेने का फैसला किया। किसका फैसला किया? जजमेंट की मदद लेने का फैसला किया। They both presented their side of the story to him. They both वे दोनों, प्रेजेंटेड मतलब कि प्रेजेंट मीन्स होता है उपस्थित करना, बताना, ठीक ना। तो माना अपना पक्ष रखना, ऐसे भी बोल सकते हैं, पक्ष रखना, प्रेजेंटेड यानी पक्ष रखे, ठीक ना, पक्ष रखे। They both presented their side, side माने वे लोग अपना पक्ष रखे, of the, of the story to him यानी उनके सामने कहानी के माध्यम से अपना पक्ष रखे, ठीक ना। उन दोनों ने कहानी का अपना, अपना पक्ष उनके सामने रखा। किसके सामने? जजमेंट के सामने। जैसे कोई भी जाता है जजमेंट के सामने तो बोले तो पहले तुम अपना पक्ष रखो, अभी तुम चुप रहोगे, फिर वो अपना पक्ष रखता है, दोनों के पक्ष सुनने के बाद फैसला किया जाता है। वैसे ही उन दोनों ने अपना अपना साइड रखा, अपना अपना पक्ष रखा। Judgement listened carefully and thoughtfully. देखिए जजमेंट लिसन, जजमेंट जो थी बिल्ली, जो जजमेंट थी, ठीक ना, तो जजमेंट लिसन केयरफुली, केयरफुली में ध्यानपूर्वक, केयरफुली मीन्स क्या हो जाएगा? ध्यानपूर्वक, ठीक है। लिसन माने सुनना, लिसन मीन्स क्या होता है? सुनना, सुनना, एंड थॉटफुली और विचार करना, ठीक ना, सोच विचार करना। तो जजमेंट ध्यान पूर्वक सु-, सुनकर सोच विचार की, ठीक ना, थॉटफुली यानी सोच विचार करना। चलिए आगे देखते हैं उसके बाद क्या होता है। कह रहा कि after hearing both cats, after hearing, hearing means होता है सुनना, ठीक ना, सुनना। आफ्टर मीन्स के बाद, बोथ कैट माने दोनों बिल्लियां, यानी दोनों बिल्लियों की बात सुनने के बाद, आफ्टर हियरिंग बोथ कैट्स, दोनों बिल्लियों की बात सुनने के बाद, judgement said, judgement said, judgement ने कहा, क्या कहा? You both seem to have equal claims to the cheese.
माने सीम मीन्स होता है लगना, सीम्स टू हैव यानी ऐसा लगता है। तो ऐसा लगता है कि आप दोनों का पनीर बराबर दावा है, माने पनीर पर बराबर दावा है। जजमेंट सेड, जजमेंट ने क्या कहा कि you both seems to have equal claim, claim means होता है दावा करना, क्लेम मीन्स क्या होगा दावा, टू द चीज, माने ऐसा लगता है कि आप दोनों का पनीर पर बराबर दावा है, क्योंकि दोनों को मिला है एक साथ, तो दोनों का पनीर पर इस बराबर बराबर हिस्सा आना चाहिए। However I have a solution. अच्छा यहाँ पे एक वर्ड मिला हाउएवर, और इसके पहले आप पढ़े थे तो मिला था when ever, तो when ever जब रहेगा तो इसका मतलब होगा जब भी, और हाउएवर रहेगा तो इसका मतलब होगा हालांकि। क्या होगा? हालांकि। खूब ध्यान से समझिए, हालांकि। तो कह रहा है कि however I have a solution, हालांकि मेरे पास एक हल है, ठीक ना, हालांकि मेरे पास क्या है, एक समाधान है। सॉल्यूशन मीन्स क्या होता है? समाधान, समाधान या हल दोनों बोल सकते हैं। सॉल्यूशन मीन्स मेरे पास एक समाधान है। Instead of fighting over it let me cut the cheese in half and give each of you an equal portion. Portion means होता है भाग, इक्वल मीन्स होता है बराबर, बराबर, ठीक है। फाइटिंग मीन्स होता है लड़ना, ठीक है ना। इंस्टीड मीन्स होता है के बदले, इंस्टीड मीन्स क्या हो जाता है, के बदले। ज़्यादा लिखने पर ध्यान मत दीजिए, सुनिए मैं क्या बता रहा हूँ, क्योंकि अच्छे से नहीं लिखा पाता है। चलिए कह रहा कि इंस्टीड ऑफ फाइटिंग, लड़ने के बजाय, लड़ने के बदले, मतलब इस, इसके लिए लड़ने के बदले, let me cut the cheese in half and give each of you an equal portion. इस पनीर को दो भाग में करके और दोनों को बराबर बराबर बांट देनी चाहिए। दोनों मतलब कि इस पर लड़ने के बजाय मुझे पनीर को आधा आधा काटने दीजिए और आप दोनों को बराबर हिस्सा देने दीजिए, ये भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, ऐसे बोल सकते हैं, मतलब कि कहानी में यही सही ना होगा और वह अर्थ भी ऐसा ही निकल रहा है, ठीक है। चलिए, both cats agreed, both cat यानी दोनों बिल्लियां, एग्रीड माने सहमत हुए, एग्री मीन्स क्या होता है, सहमत होना। तो बोथ कैट्स एग्रीड, दोनों बिल्लियां सहमत हुए, ठीक है। एंड और judgement cut the cheese into two piece, और जजमेंट ने पनीर को दो टुकड़ों में काट दिया। कितने में काट दिया? दो टुकड़ों में काट दिया, ठीक है। बट टू देयर सरप्राइज, One piece seemed slightly bigger than the other. लेकिन एक सरप्राइज हो गया, सरप्राइज समझते हैं ना, सरप्राइज मीन्स होता है आश्चर्य, आश्चर्य हुआ, लेकिन एक आश्चर्य हुआ कि one piece seemed slightly, slightly means होता है थोड़ा, स्लाइटली मीन्स क्या हो जाएगा थोड़ा, बिगर मीन्स बड़ा, एक टुकड़ा थोड़ा बड़ा दिख रहा था देन द अदर, दूसरे टुकड़े से, लेकिन एक टुकड़ा जो था दूसरे टुकड़े से थोड़ा सा बड़ा दिख रहा था। Jerry quickly protested, that's not fair, you gave Tom a bigger piece. Jerry quickly means होता है तेजी से, क्विकली मीन्स क्या होगा तेजी से, प्रोटेस्टेड, प्रोटेस्ट मीन्स होता है विरोध करना, विरोध, प्रोटेस्टेड माने विरोध किए। तो जेरी क्विकली प्रोटेस्टेड, जेरी ने तेजी से विरोध किए। दैट्स नॉट फेयर, यह न्याय नहीं है, ठीक है ना, ये न्याय नहीं है, उसने विरोध किया कि ये उचित नहीं है। You gave Tom a bigger piece, तुमने टॉम को बड़ा पीस दे दिया, जेरी ने तुरंत बोला, ठीक ना। चलिए उसके बाद देखिए, Judgement smiled and replied, judgement मुस्कुराए, स्माइल्ड मीन्स क्या होता है मुस्कुराना, तो मुस्कुराए, एंड रिप्लाइड और जवाब दिए, जजमेंट ने मुस्कुराए और जवाब दिए, क्या जवाब दिए, यू आर मिस्टेकन। देखिए यू आर मिस्टेकन यानी आप गलत हैं। जजमेंट ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि यू आर मिस्टेकन यानी आप गलत हैं। माय डियर जेरी, मेरे प्रिय Jerry, I cut the cheese equally, मैं पनीर को समान रूप से काटता हूँ। इक्वली मीन्स क्या होगा समान रूप से, चीज मीन्स पनीर, कट मीन्स काटना, तो I cut the cheese equally, मैं पनीर को समान रूप से काटता हूँ। But the perceptions of fairness can sometimes be influenced, देखिए आगे देखिए, इन्फ्लुएंस्ड बाय आवर इमोशंस, करा है कि बट लेकिन द परसेप्शंस, देखिए परसेप्शंस मीन्स क्या होता है निष्पक्षता, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, परसेप्शन मीन्स होता है सॉरी निष्पक्षता, फेयरनेस मीन्स होगा निष्पक्षता, और परसेप्शन मीन्स होता है धारणा, परसेप्शन मीन्स क्या होता है धारणा, धारणा और फेयरनेस मीन्स निष्पक्षता। निष्पक्षता कैसे हो गया ये, निष्पक्षता मैं ऊपर भी बताया था, ठीक है। तो but the perceptions of fairness can sometimes be influenced. Influenced means होता है प्रभावित, प्रभावित, ठीक ना। समटाइम्स होगा कभी कभी, पहले वर्ड मीनिंग जान लीजिए। By our emotion, emotion means होता है भाव, इमोशन मीन्स क्या होता है, भावना, भावनाएँ, भावनाएँ, ठीक है। चलिए अब इसका ट्रांसलेशन करते हैं। कह रहा कि but the perceptions of fairness can sometimes be influenced by our emotion, लेकिन निष्पक्षता की धारणा कभी-कभी हमारी भावनाओं से प्रभावित हो सकती है। निष्पक्षता की जो भावना धारणा है, कभी-कभी हम, हम लोग जो भावना होता है उससे प्रभावित हो जाता है, ठीक है। इसलिए कभी-कभी निष्पक्षता पे उंगली नहीं उठानी चाहिए, कभी-कभी इमोशन से प्रभावित हो जाता है। Let me show you, he took a bite from the bigger piece and then took a smaller bite from the other piece. देखिए क्या होता है, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। कह रहा कि let me show you, let me show you का मतलब हो गया आइए मैं आपको दिखाता हूँ। क्या दिखाता हूँ, देखिए, he took a bite from the bigger piece, उसने बड़े टुकड़े से एक टुकड़ा लिया। ही टुक, टुक मीन्स होता है लेना, he took a bite from the bigger piece, बड़े टुकड़े से एक टुकड़ा लिया, छोटा सा टुकड़ा ले लिया काट कर पीस, ठीक है। एंड then, और तब, took a smaller bite from the other piece, और जो दूसरा टुकड़ा था उससे एक छोटा सा टुकड़ा लिया, ठीक है, उससे क्या लिया, छोटा सा टुकड़ा लिया, और बड़े से बड़ा सा टुकड़ा लिया। चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। नाउ बोथ पीसेज अपीयर्ड, इसको पढ़ेंगे हम लोग अपीयर्ड, अपीयर्ड, अपीयर्ड इक्वल। अब दोनों टुकड़ा बराबर दिखने लगा। अब क्या हो गया, अब दोनों टुकड़ा बराबर दिख रहा था, ठीक है ना, दोनों टुकड़े बराबर दिखने लगे। चलिए आगे देखिए, Jerry realised his mistake and felt ashamed of his greediness. Greediness, greediness means होता है लालच, लालच, ठीक है। मिस्टेक मीन्स गलती, आपको पता है। रियलाइज्ड मीन्स मतलब पता लगना, ठीक है ना। रियलाइज्ड माने अनुभूति होना, ठीक है ना, पता लगना।
महसूस होना ऐसे बोल सकते हैं। Jerry realised his mistake, Jerry को अपने गलती का महसूस हुआ, महसूस किया, एंड फेल्ट माने महसूस किया, and felt ashamed of his greediness, और अपने लालच पे उसको शर्म आया। असेम्ड मीन्स शर्मिंदगी, शर्मिंदगी, और वो अपने लालच पे शर्मिंदगी जताया। जेरी को अपने गलती का एहसास हुआ और उसके लालच पे उसको शर्मिंदगी हुई। He thanked judgement for his wise lesson in fairness and sharing. उसने जजमेंट को धन्यवाद दिया। थैंक्ड मीन्स क्या होगा, धन्यवाद दिया। जजमेंट मतलब जजमेंट के लिए धन्यवाद दिया। For his wise lesson in fairness and sharing, मतलब इस बंटवारे में निष्पक्षता के पाठ के लिए उसको धन्यवाद दिया कि कैसे निष्पक्षता के पाठ पढ़ाए उसने, कैसे निष्पक्षता को साबित किए। फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड, माने उस दिन के बाद से, फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड यानी उस दिन के बाद से, Tom and Jerry learned to share and solve their problems without fighting. उस दिन के बाद से टॉम और जेरी बंटवारा करना यानी साझा करना सीख गए बिना किसी समस्या के, बिना लड़े हुए, माने बिना लड़े हुए, बिना किसी समस्या के वो लोग अपने समस्या को हल करना सीख गए। फिर से समझिए, Tom and Jerry learned, Tom और जेरी लर्न मीन्स होता है सीखना, सीख गए, टॉम और जेरी सीख गए टू शेयर साझा करने, एंड सोल्व देयर प्रॉब्लम और अप, और अपने समस्याओं को हल करने, विदाउट फाइटिंग बिना लड़े हुए, बिना लड़े हुए। मतलब देखिए हुआ क्या कहानी में कि दोनों एक दूसरे पे करने लगे कि उसको ज़्यादा मिल गया उसको कम मिल गया, तो इस तरीका से वो जो जजमेंट थे उसने बराबर बराबर कर दिए। तो इस तरीके से वो सीख गए कि थोड़ी थोड़ी चीज़ों के लिए लड़ाई नहीं करनी चाहिए, जबकि बराबर करने के लिए कितना लेना पड़ा, दोनों में से थोड़ा थोड़ा लेना पड़ा, दोनों बराबर हो गया। तो छोटी छोटी चीज़ों के लिए लड़ाई नहीं करनी चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे दर्शाने का प्रयास किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे seeking judgments guidance whenever needed, ठीक ना, कह रहा है कि माने और ज़रूरत पड़ने पर जजमेंट का मार्गदर्शन लेना सीख लिया, माने जब भी अगर ज़रूरत पड़ेगा तो जजमेंट का मार्गदर्शन लिया जाएगा। The moral of the story, इस कहानी का सीख, इस कहानी का नैतिक क्या है, is that fair judgement requires understanding, माने समझदारी, अंडरस्टैंडिंग मीन्स क्या होता है समझदारी, रिक्वायर मीन्स होता है आवश्यक, जरूरत, ठीक है ना, आवश्यक जरूरत, जैसे बोलिए आप Empathy and sometimes our own biases can cloud our perceptions of fairness. यानी कहानी का नैतिक यह है कि निष्पक्ष निर्णय के लिए समझ, सहानुभूति की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। समझ, अंडरस्टैंडिंग मीन्स क्या होता है, समझ, ठीक है ना, और एम्पैथी मीन्स होता है सहानुभूति। तो कह रहा है कि इज दैट फेयर जजमेंट माने निष्पक्ष निर्णय के लिए, जजमेंट मीन्स क्या हुआ निर्णय, निष्पक्ष निर्णय के लिए समझ और सहानुभूति की आवश्यकता होती है। रिक्वायर मीन्स क्या होता है, आवश्यकता होती है, ठीक है। एंड सम टाइम और कभी-कभी, और own biases can cloud our perceptions of fairness, और कभी-कभी हमारे अपने पूर्वाग्रह निष्पक्षता की हमारी धारणा को धूमिल कर सकते हैं। मतलब कभी-कभी हमारे द्वारा किए गए पहले से जो गलतियां हैं या अवधारणाएं हैं वो कभी-कभी निष्पक्षता में बाधा उत्पन्न करता है। इसलिए सभी अवधारणाओं को साइड में रखते हुए किसी भी निर्णय को करनी चाहिए। तो दोस्तों ये थोड़ी सी बहुत जटिल कहानी थी, हिंदी तो उतने अच्छे से आप क्लियर नहीं हुआ होगा, लेकिन मेरा मेन मकसद था आपको वर्ड का प्रोनाउंसिएशन करना, किस वर्ड को कैसे पढ़ना है। इस तरीके से छोटे-छोटे स्टोरी के माध्यम से रेगुलर आप प्रैक्टिस करते हैं, बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से आप इंग्लिश सीख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मेरा प्रयास कैसा रहा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक भी कर देना है। तो चलिए दोस्तों, आज क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।